नमस्कार, तो एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं मेरे इस नए वीडियो में, जहां हम बात कर रहे हैं मई का जो अभी महीना आ रहा है मई 2024, ये आपके मकर लगन वालों के लिए कैसा बीतेगा, किस प्रकार से आप अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को प्लान कर सकते हो, किस प्रकार से रिलेशनशिप को प्लान कर सकते हो, इसके साथ साथ आपकी लाइफ में क्या क्या चेंजेस होंगे। तो यहाँ आप ये चार्ट देख पा रहे हैं, ये इसी प्रकार से आपका चार्ट बनेगा अगर हम गोचर को अप्लाई करते हैं लगन के हिसाब से। तो तो यहाँ पे जो ग्रहों की स्थितियां हैं, हो सकता है मध्य में कुछ बदल भी सकती हैं महीने के मध्य के समय में। तो यहाँ पे आपको कुछ इसी प्रकार से लेकिन ग्रहों की स्थितियां देखने को मिलेंगी मोस्टली। तो अब हम सबसे पहले गोचर को देख लेते हैं। गोचर को देखने के बाद इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे ये जो प्लेसमेंट है कुंडली में आपके, ये आपको क्या-क्या प्रभाव दे सकती हैं। तो सबसे पहले अगर हम गोचर में बात करें यहाँ पे, तो सूर्य की बात करेंगे। सूर्य 14 मई तक मेष राशि में गोचर करने वाले हैं, इसके बाद इनका गोचर वृषभ में होगा। बुध 10 मई से मेष राशि में आएंगे और 31 मई को बाद में मंथ एंड में ही लगभग इनका गोचर भी चेंज होकर ये वृषभ में चले जाएंगे। शुक्र 19 मई तक मेष राशि में है, इसके बाद इनका गोचर वृषभ राशि में होगा। मंगल मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। गुरु 1 मई से वृषभ राशि में गोचर करेंगे, शनि कुंभ में। इसके साथ साथ चंद्रमा 1 मई को मकर राशि में रहेंगे, Rahu मीन में और Ketu कन्या राशि में गोचर करेंगे। तो ये गोचरीय स्थितियां जहां पर आप देख सकते हैं कौन सा ग्रह कहाँ गोचर कर रहा है और कब बदल रहा है। अब हम देखेंगे इस गोचर का प्रभाव आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। देखिए, सबसे पहले तो हम लग्नेश से स्टार्ट करते हैं और लग्नेश आपके शनि बनते हैं। शनि फिलहाल आपके सेकंड हाउस में ही ट्रांजिट करने वाले हैं। तो शनि का सेकंड हाउस में प्रभाव होने की वजह से या शनि सेकंड हाउस में होने की वजह से अभी भी आप अपनी फैमिली के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे। आप डेडिकेशन के साथ धन संबंधी मामले या फैमिली संबंधी मामलों को संभालते रहेंगे। इसके साथ घर में कोई प्रॉपर्टी जैसा सौदा हो, कोई कंस्ट्रक्शन का काम हो या अदर कोई एक्टिविटी घर में हो मेनली, तो उसके लिए आप अभी फोकस करके चल सकते हो। इसके साथ साथ आपको शनि यहाँ होने की वजह से थोड़ा सा मनी मैनेजमेंट पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि शनि ऐसी कंडीशन में धन को लेकर काफ़ी सीरियस बनाते हैं। तो आपको यहाँ कुछ नया इनकम सोर्स खोजने में या जो भी इनकम सोर्स ऑलरेडी आपके पास है उनको ढंग से मैनेज करने में मदद मिल सकती है। इसके साथ ही साथ यहाँ देखिए वाणी का जो प्रभाव है वो थोड़ा बहुत आपका कम देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ शनि है तो आप थोड़ा कम बोलने की कोशिश करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बुद्धि का या अपना जो मेंटल एक हमारा जो बल है उसी का प्रयोग आप करने को देखेंगे। तो यहाँ पे शनि का जो प्रभाव है ऑलमोस्ट हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ फैमिली के साथ थोड़े बहुत डिस्प्यूट हो सकते हैं किसी किसी बात को लेकर, क्योंकि आप थोड़े ज़्यादा अनुशासित और ज़्यादा जिद्दी नजर आने वाले हैं। इसके साथ ही अगर हम देखेंगे तो अब गुरु के गोचर को देखते हैं। गुरु जो कि आपके 12वें भाव और आपके तीसरे भाव के स्वामी बनते हैं। गुरु का गोचर फिलहाल आपके पंचम भाव में होगा और इसी महीने से ये सबसे बड़ा गोचरीय परिवर्तन है। तो वृषभ राशि में गुरु आने के बाद एक तो उन लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है जो शेयर मार्केट से जुड़े हैं।
जो लगातार ट्रेडिंग वगैरह कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट वगैरह कर रहे हैं, उन लोगों को बेहद यहाँ फायदा मिलने वाला है। इसके साथ साथ गुरु का ये जो ट्रांजिट है संतान पक्ष के लिए बेहद अच्छा रहेगा, आपकी खुद की एजुकेशन या लर्निंग्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा गुरु यहाँ आपको धन के मामलों में भी उतनी ही ज़्यादा मदद करने वाले हैं। तो गुरु का जो प्रभाव है अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और अगर आपकी संतान या आप खुद विदेश यात्रा करने वाले हैं या कोई ना कोई ऐसे पर्पज़ के लिए विदेश जाना चाहते हैं, कुछ नया सीखने के लिए या कुछ स्पिरिचुअल पर्पज़ के लिए कोई लंबी दूरी की यात्रा करना चाहते हैं, तो गुरु आपको इस मामले में काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। साथ में गुरु यहाँ पर आपको एक अच्छी इमेजिनेशन देंगे, आपको एक अच्छी सोच देंगे, काफ़ी पॉजिटिविटी आपको देंगे। तो ये मंथ में स्पेशली आपको काम करने में किसी भी प्रकार से मदद मिल सकती है, चाहे आप कितना भी हार्डवर्क कर रहे हो। अब गुरु का यहाँ से जो एस्पेक्ट है आपके नाइन्थ हाउस पे जाता है डायरेक्टली, पांचवी दृष्टि से ये आपके यहाँ दृष्टि डालते हैं नाइन्थ हाउस पे। नाइन्थ हाउस पे जब भी ये दृष्टि डालेंगे, यहाँ ऑलरेडी Ketu का ट्रांजिट हो रहा है, तो यहाँ से जुड़े हुए रिश्तों, जैसे कि आपके फादर के साथ आपके रिलेशन हैं, आपके गुरुजनों के साथ आपके रिलेशन हैं, उनको गुरु यहाँ बेहतर करते हैं। साथ में आपको उच्च शिक्षा में काफ़ी अच्छी मदद यहाँ गुरु प्रोवाइड कर रहे हैं। गुरु का एस्पेक्ट यहाँ होने की वजह से अक्सर आपको कुछ हद तक अपनी एजुकेशन के लिए लंबी दूरी की यात्रा करने या किसी दूसरे स्टेट में जाने में काफ़ी मदद मिल सकती है, चीज़ों को अच्छे प्रकार से सीखने समझने में मदद मिल सकती है। इसके साथ साथ कुछ हद तक आध्यात्मिक कार्यों में भी ये स्थिति बहुत ज़्यादा फेवरेबल है। इसके बाद गुरु का एस्पेक्ट है आपके लाभ स्थान पे। लाभ स्थान पे जहाँ पे मंगल का घर है, यानी यहाँ पर जो गुरु है उनकी मित्र राशि है। मित्र राशि होने की वजह से यहाँ पर आपको गुरु धन संबंधी मामलों में एक क्लियर पिक्चर देने वाले हैं, जहाँ पर आप अपने धन को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, आप कुछ एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हैं। इसके साथ ही गुरु का लगन पर प्रभाव है। लगन पर जो एस्पेक्ट है उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा आध्यात्म की तरफ आपको ले जाने वाले हैं। इसके साथ साथ बहुत ही ऑप्टिमम लेवल का थिंकिंग और बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग आपको यहाँ देने वाले हैं। तो अभी तक आप बहुत ज़्यादा परेशानियों से जूझ रहे थे, आपको एक क्लियर रास्ता नहीं मिल पा रहा था, तो अब गुरु के इस एस्पेक्ट की वजह से आप एक प्रॉपर डायरेक्शन में मूव कर पाएंगे और अच्छे से अपने आप को ड्राइव कर पाएंगे। इसके साथ ही आपकी जो इमोशंस हैं उनको भी आप काफ़ी पॉजिटिवली यहाँ यूज कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ क्योंकि शुक्र की राशि में है गुरु, और शुक्र आपका काफ़ी मजबूत होना चाहिए। अगर आपका शुक्र मजबूत है तो इस केस में आपको आपके प्रोफेशन में, जिस भी प्रोफेशन में आप हैं उसमें आपको काफ़ी मदद मिल सकती है गुरु के इस गोचर से। इसके बाद हम आगे बढ़ जाते हैं यहाँ से और बात कर लेते हैं मंगल के बारे में। तो मंगल का गोचर अगर आप लोग देखेंगे तो मंगल आपकी कुंडली में चतुर्थ और ग्यारहवें घर के स्वामी बनते हैं, जहां पर मंगल का गोचर इस मंथ में मीन राशि में है। मीन राशि में रहते हुए यहाँ Rahu के साथ इनका कंजक्शन है और ये अंगारक दोष बन रहा है। तो ये जो महीना है इसमें कभी-कभी आप काफी आक्रामक हो सकते हैं, आपको इवन विदेश यात्रा से या कोई लंबी दूरी की यात्रा से काफी फायदा हो सकता है। भाइयों के साथ थोड़े बहुत रिलेशन खराब रह सकते हैं, कम्युनिकेशन पर भी इसका काफी स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा थोड़ा सा जो रिलेशंस हैं उनको आप ना बिगाड़ें और एक कॉम्प्रोमाइज़ करने वाली स्थिति के हिसाब से ही चलें। हाँ, मंगल यहाँ Rahu के साथ होने की वजह से आप काफ़ी ज़्यादा रिस्क टेकर हो सकते हैं, धन संबंधी मामले या अदर किसी भी मामले में बहुत ज़्यादा रिस्क लेने वाले होंगे। इसके साथ साथ आप अपनी फिजिकल एक्टिविटी या अपने एक्सरसाइज वगैरह के रूटीन पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे। तो यहाँ पर Rahu आपको बेटर तरीके से काम करने में मदद तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मंगल का एनर्जी है काफ़ी फायरी है, इस वजह से अधिकतर रिश्ते आपके बिगड़ते हुए देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को। अब देखिए यहाँ जो मंगल का प्रभाव है, क्योंकि मंगल वैसे तो तीसरे भाव में ही गोचर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ इनका जो एस्पेक्ट है उसको अगर हम देखेंगे तो ये इन, आपके छठे भाव पे आ रहा है। छठे भाव पे इनका चौथा दृष्टि आ रहा है। चौथा दृष्टि जो आ रहा है इसकी वजह से आपको डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं मंगल। इसके साथ ही अगर आपका ऑफिस में रूटीन ठीक नहीं है, ऑफिस में आपके कलीग्स का या आपके बॉस का बिहेव ठीक नहीं है आपके प्रति, तो उस मामले में आप सिचुएशंस को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर सकते हो। इसके साथ साथ आपको कुछ ना कुछ नया करने में मदद मिलेगी अपने वर्क प्लेस पे। यहाँ पर मंगल का प्रभाव होने की वजह से थोड़ा सा अपने डेली लाइफ के कामों को काफ़ी तेज़ी से आपको निपटाना पड़ेगा, कुछ ज़्यादा ही आपको फोकस करना पड़ेगा अपने डेली लाइफ पर। तो जितने ज़्यादा अनुशासित, जितने ज़्यादा तेज या तीव्र आप अपनी डेली लाइफ में होंगे, उतने ही ज़्यादा आपके सफल होने के भी चांसेस रहेंगे। इसके बाद मंगल देख रहे हैं आपके नाइन्थ हाउस को। नाइन्थ हाउस पर मंगल की जब भी दृष्टि पड़ती है तो मंगल यहाँ आपको लंबी दूरी की यात्राओं में मदद कर सकते हैं। यहाँ पर मंगल का प्रभाव होने की वजह से कुछ हद तक आध्यात्मिक कार्यों में भी आपकी रुचि काफी ज्यादा रह सकती है। फिर मंगल का जो प्रभाव है यहाँ से रहेगा आपके दसवें भाव पे, तो दसवें भाव पर प्रभाव रहने की वजह से ये कैरियर के लिए एक बहुत ही अच्छी स्थिति बनती हुई दिख रही है आपके इस महीने के गोचर के हिसाब से। तो यहाँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की जरूरत है आप लोगों को, और ये सब आप कर ही लेंगे क्योंकि मंगल इतना ज़्यादा फायरी है और Rahu के साथ क्लोज कंजक्शन में है, तो ये निश्चित ही आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल रहने वाला है अपने कैरियर के रिगार्डिंग। इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ से हम शुक्र के गोचर की बात कर लेते हैं। तो शुक्र का गोचर अगर हम देखेंगे तो शुक्र आपके पांचवें और दसवें घर के स्वामी और इनका गोचर हो रहा है मेष राशि में। मेष राशि में इनका गोचर आपके लिए काफी फेवरेबल है क्योंकि एक तो ये अपने ही घर को यहाँ से एस्पेक्ट कर रहे हैं, दूसरा ये बुध के साथ और सूर्य के साथ ट्रांजिट में है। यहाँ पर शुक्र आपके पंचमेश बनते हैं। पंचमेश बनने की वजह से अपने घर से जुड़े हुए कार्यों के लिए बहुत फेवरेबल स्थिति है। घर में आप अपने परिवारजनों के साथ थोड़ा बहुत समय बिता सकते हैं। इस समय घर से जुड़ा हुआ कोई भी काम हो, जैसे कोई प्रॉपर्टी का लेन देन हो या इस प्रकार का कोई कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड काम है या कोई और अदर काम है, उस पर आप थोड़ा फोकस करके चल सकते हो। घर में कोई ना कोई ऐसी वस्तु लेके आपको आनी है जो लग्जरी वस्तु है या कुछ ब्रांडेड चीज़ें वगैरह, वो आप परचेज कर सकते हो इस समय में। तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन आप पा सकते हो शुक्र के इस ट्रांजिट की वजह से। अब शुक्र जो है आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाले हैं आपके कैरियर में, क्योंकि सूर्य, बुध और शुक्र इन तीनों का ही प्रभाव आपके दसवें भाव पे पड़ रहा है। इस वजह से कैरियर में कुछ ना कुछ खास नया करना हो, कुछ क्रिएटिव करना हो, तो इस मामले में आपको बेहतर। के बाद यहाँ से शुक्र चेंज होंगे और अपने ही घर में चले जाएंगे पांचवें भाव में। पांचवें भाव में ये गुरु के साथ कंजक्शन में होंगे। तो 19 तारीख के बाद की स्थितियों में एक तो संतान प्राप्ति के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी स्थिति बन रही है। इसके साथ साथ आपका कोई लव अफेयर हो सकता है, किसी से इमोशनली बहुत कनेक्ट हो सकते हो।
इसके अलावा देखा जाए तो ये स्थिति कुछ नया सीखने, कुछ ना कुछ क्रिएटिव करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति है। साथ ही जो भी लोग शेयर मार्केट से जुड़े हैं या जो भी स्पेकुलेशन वगैरह से जुड़े हैं, जो भी क्रिएटिविटी के से जुड़े हुए कार्यों से जुड़े हैं, उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है और अपना नेम फेम बढ़ाने, अपने अर्निंग्स को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है। साथ ही साथ धन को लेकर जो आपकी समझ है, जो फाइनेंस को लेकर आपकी समझ है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी यहाँ शुक्र का गुरु के साथ कंजक्शन में आने की वजह से। इसके साथ साथ देखिए, इन दोनों ही शुभ ग्रहों का जो युति है पंचम भाव में होने की वजह से आपको कुछ ना कुछ नया सीखने में हमेशा ही मदद मिलती रहेगी। तो 19 तारीख के बाद इस बात के चांसेस बहुत अधिक हैं कि आप शायद अपने जो अर्निंग सोर्सेज हैं उनके ऊपर थोड़ा सा फोकस जरूर करने वाले हो। इसके बाद हम यहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और बुध के बारे में भी बात कर लेते हैं। बुध आपकी कुंडली में आपके छठे भाव और आपके नौवें भाव के स्वामी बनते हैं और बुध का गोचर अगर हम देखेंगे तो ये मेष राशि में ही रहने वाले हैं और मंथ एंड में लगभग 31 तारीख को इनका गोचर होगा वृषभ में। तो लगभग जो पूरा रिजल्ट है हमें मेष राशि का ही इनको देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो बुध हैं लगभग 10 तारीख को प्रवेश कर रहे हैं मेष राशि में। तो 10 तारीख से पहले जो इनकी स्थिति रहने वाली है वो थर्ड हाउस में रहने वाली। थर्ड हाउस में इनकी जब स्थिति है तो ऐसे में डेली लाइफ और अपनी जो वर्क प्लेस पे जहाँ पे भी आप काम करते हैं वहाँ के कार्यों से बहुत अच्छे तरीके से निपटने में आपको मदद मिलेगी। इसके साथ ही साथ क्योंकि आप थोड़ा सा ज़्यादा क्रिएटिव नजर आएंगे, ज़्यादा अपनी वाणी का इस्तेमाल कर सकेंगे और अपनी वाणी का प्रभाव दूसरों पर बहुत अच्छा डाल सकेंगे। इसके बाद 10 तारीख के बाद यहाँ पर बुध क्योंकि मेष राशि में आ जाएंगे, मेष राशि में बुध के आने के बाद यहाँ पर आपको बेटर तरीके से एक तो एजुकेशन में काफ़ी मदद मिल सकती है, आपके कैरियर में बुध से आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। अगर आपका कोई बुध से रिलेटेड ही काम हो, जैसे कि आपको ज़्यादातर बोलना पड़ता है, ज़्यादातर कोई विश्लेषण वगैरह करना पड़ता है या फाइनेंस से रिलेटेड काम है या अदर कोई ऐसा काम है जिस पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्किल्स का यूज़ करना है, अपनी बुद्धि का यूज़ करना है या अपने इंटेलिजेंस का यूज़ करना है, तो उन मामलों में आप काफ़ी बेहतर कर सकेंगे। तो ये लगभग आपको 10 तारीख के बाद की स्थितियों में बुध काफ़ी अच्छे से सपोर्ट कर रहे हैं आपके कैरियर में। इसके बाद हम देख लेते हैं चंद्रमा के गोचर को। चंद्रमा जो कि आपके सातवें भाव के स्वामी बनते हैं, सातवें भाव के स्वामी होकर ये आपके लगन में ही इस मंथ के स्टार्टिंग में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो समय है लगभग शुरुआती एक दो दिन का, वो आपके लिए काफ़ी इमोशनल हो सकता है। आप काफ़ी इमोशंस से घिरे हुए हो सकते हैं शुरुआती एक दो दिन में। ये जो स्थिति है आपके पार्टनर के लिए एक बहुत अच्छी स्थिति हो सकती है, क्योंकि पार्टनर के साथ आपका तालमेल काफ़ी अच्छा रहेगा शुरुआती एक दो दिन में। इसके साथ साथ अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं या बिजनेस में आपने पार्टनरशिप कर रखा है तो इस मामले में भी आपको बेहतर तरीके से मदद मिल सकती है। उसके बाद अब हम देखें तो यहाँ पर जो चंद्रमा है चेंज होंगे और चंद्रमा का गोचर चेंज होकर ये शनि के साथ कंजक्शन में चले जाएंगे। शनि के साथ जब इनका कंजक्शन होगा तो ये सेकंड हाउस में जाएंगे। सेकंड हाउस में शनि के साथ क्लोज कंजक्शन में होने की वजह से यहाँ फैमिली को लेकर कुछ आपकी चिंताएं रह सकती हैं। यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेस आ सकता है, काम करने में रुचि थोड़ी कम रह सकती है और ज़्यादातर कुछ मेंटल इश्यूज आ सकते हैं। शनि के साथ चंद्रमा होने की वजह से पारिवारिक जो जीवन है या जो आपका डेली लाइफ है, परिवार के साथ जो भी आप टाइम स्पेंड करते हैं उसको लेके थोड़ी चिंताएं रह सकती हैं। फिर चंद्रमा प्रवेश करेंगे मीन राशि में। मीन राशि में चंद्रमा का प्रवेश लगभग पाँच या छः तारीख के आसपास होगा। इस कंडीशन में थोड़ा सा यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो इमोशनल इश्यूज हैं वो आ सकते हैं। यहाँ पर अपने आप पर थोड़ा सा आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा, अपनी भावनाओं पर थोड़ा सा कंट्रोल रखना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है कभी कभी यहाँ पर अपने जो रिलेशंस जो थर्ड हाउस से जुड़े हुए हैं, भाई बहनों के साथ, पड़ोसी रिश्तेदारों के साथ या इन मामलों में, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा और यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा अपने जो रिश्ते हैं, अपने जो रिलेशंस हैं उनके ऊपर। तो ये सब जो स्थिति है आपको देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर अब हम आगे बढ़ जाते हैं, बात कर लेते हैं सूर्य के गोचर के बारे में। सूर्य का जो ट्रांजिट होने वाला है, देखिए सूर्य का ट्रांजिट बेहद खास है और सूर्य का जो ट्रांजिट है हम अगर देखेंगे तो मेष राशि में सूर्य इस मंथ में ट्रांजिट कर रहे हैं। इनका गोचर बाद में वृषभ में भी होगा। तो वृषभ राशि में जो इनका ट्रांजिट होगा लगभग चौदह मई के बाद होगा, बट सूर्य आपको आपके कैरियर में मैक्सिमम हेल्प करते हुए नजर आ सकते हैं यहाँ पर। और अगर देखा जाए तो अपने मित्र के साथ, बुध के साथ भी ये रहने वाले हैं, तो इस केस में आपको ज़्यादातर चौदह तारीख तक यानी चार दिन के लिए कंजक्शन बनेगा सूर्य और बुध का। और इस केस में आपको कुछ नया सीखने, कैरियर में कुछ नया करने में ज़रूर मदद मिल सकती है। इसके साथ ही साथ सूर्य उच्च के होकर अपने नीच के घर को देख रहे हैं और यहाँ पर शुक्र साथ है। शुक्र साथ होने की वजह से जो भी लोग क्रिएटिविटी से जुड़े हैं या शुक्र से रिलेटेड फील्ड से जुड़े हैं उनको अच्छा नेम फेम मिल सकता है, उनको लाइफ में कुछ नए अवसर मिल सकते हैं जहाँ पर वो अपने आप को काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ा सकें या आगे बढ़ सकें। यहाँ पर सूर्य का जो प्रभाव है लगभग चौदह तारीख तक जो है मेष राशि में, क्योंकि सूर्य रहने वाले हैं, ऐसे में चौदह तक आपको अपने करियर पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रखना ही चाहिए। उसके बाद सूर्य यहाँ से चेंज होंगे और आपके पंचम भाव में प्रवेश करेंगे, जहां पर वो गुरु के साथ कंजक्शन में होंगे। गुरु के साथ इनका कंजक्शन में होना आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने, कुछ ना कुछ अपने करियर में नया करने और अपनी संतान के साथ समय बिताने में मदद करेगा। बट सूर्य का मेनली गुरु के साथ आना कुछ हद तक आपको आध्यात्मिक कार्यों में भी उतनी ज़्यादा सक्सेस दे सकता है। यहाँ पर कुछ ना कुछ नया इनकम सोर्स खोजने और अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ाने में आपको मदद मिल सकती है। सूर्य का गुरु के साथ कंजक्शन में होना हमेशा आपको फेवर करेगा धन संबंधी मामलों में। तो यहाँ पर देखिए जो सूर्य का जो ट्रांजिट है, लगभग जो वृषभ का ट्रांजिट है वो आपको ज़्यादा अच्छे से रिजल्ट दे पाएगा और उसका जो इम्पेक्ट पड़ेगा आपकी लाइफ पर वो ज़्यादा अच्छा पड़ेगा। तो धन आने के या आपका पैसा कहीं अटका हो तो उस पैसे के मिलने के चांसेस इस मंथ में बहुत ही ज़्यादा हैं आप लोगों के लिए।
इसके साथ ही देखिए हमने सभी ग्रहों के बारे में यहाँ बात की है और अब हम आगे बढ़ जाते हैं। कौन कौन से अच्छे दिन, कौन कौन से खराब दिन आपको इस मंथ में देखने को मिलेंगे, हम उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। Rahu Ketu के बारे में हम यहाँ कोई डिस्कशन नहीं कर रहे हैं क्योंकि Rahu Ketu के बारे में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन पहले ही हो चुका है। तो अब देख लेते हैं कौन कौन से अच्छे और खराब दिन आप लोगों के लिए आने वाले हैं। देखिए सबसे पहले हम अच्छे दिनों को देखेंगे। अच्छे दिनों में अगर हम देखेंगे तो आठ, नौ, उसके बाद आपको तेरह, चौदह और बीस से बाईस तक ये दिन काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल आपको देखने को मिलेंगे आपके लगन के हिसाब से। तो आपका कोई भी काम जो नहीं बन रहा, जहाँ पर काफ़ी सारी रुकावटें आ रही हैं, काफ़ी सारी समस्याएं आप लोगों को आ रही हैं, आप इन दिनों में कुछ अपने कामों को प्लान जरूर कर सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पर हम अगर देखें तो कुछ खराब दिनों को देखते हैं, जहाँ पर चंद्रमा जब मिथुन राशि में गोचर करेंगे 10 से 12 तारीख तक, तो 10 से 12 तारीख तक ये स्थिति आपके फेवर में नहीं रहने वाली। यहाँ पर आपको डेली लाइफ को लेकर काफ़ी ज़्यादा इश्यूज होंगे, आपको इधर उधर के कुछ कामों की वजह से अपने कैरियर पर या अपने मुख्य काम पर जो प्रभाव है थोड़ा कम देखने को मिल सकता है, या यूँ हो सकता है कि थोड़ा फोकस आप अपनी डेली लाइफ पे कम कर पा रहे हो। इसके साथ ही चंद्रमा का गोचर जब लियो में होगा यानी सिंह राशि में, तो 15 और 17 तारीख तक जो स्थिति बनेगी ये जो है आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है। यहाँ पर मानसिक रूप से कुछ इश्यूज हो सकते हैं, आपको कुछ डिप्रेशन, एंजाइटी वगैरह की स्थितियाँ हो सकती हैं। चंद्रमा का गोचर जब धनु राशि में होगा तो ये आध्यात्मिक प्रवृत्ति को आपके अंदर बहुत ज़्यादा डेवलप करेगा। 25 और 26 को वैसे कोई बड़ा निर्णय लेना हो तो थोड़ा सा अवॉइड ही करना चाहिए। इसके साथ साथ स्वास्थ्य को लेकर कुछ दिक्कतें हो सकती हैं। अगर आपका विदेश से कोई कनेक्शन है तो विदेश से कनेक्शन होने की वजह से आपको काफ़ी फायदा हो सकता है, विदेश से आपको कोई हेल्प मिल सकती है। तो ये कुछ खराब दिन है जहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो अपने डेली के कार्यों में। तो फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।